Hello guys, welcome to the accounting class. Partnership में पिछली वीडियो में हम लोगों ने ये देखा था कि पार्टनर को जो गारंटी दी जाती है तो उसका गारंटी का अमाउंट अगर कम होता है तो वो पार्टनर जिसने गारंटी दी है या बचे हुए पार्टनर्स यानी कि फर्म, उसके गारंटी के अमाउंट को पूरा कर देते हैं। लेकिन क्या अगर फर्म में लॉस हो जाए तो क्या लॉस के केस में भी जिस पार्टनर को गारंटी दी जाती है उसकी गारंटी पूरी की जाती है? आइए आज की वीडियो में हम इसी केस को देखते हैं। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। It is possible that the firm has incurred a loss but minimum guaranteed profit is to be paid to the guaranteed partner. देखिए, ये पॉसिबल है कि फर्म में लॉस हो जाए, घाटा हो जाए, तो उस केस में ये बात सच है कि लॉस के केस में भी अगर गारंटी दी है पार्टनर को तो उसके गारंटी के अमाउंट को पूरा करना पड़ेगा। ये नहीं है कि सिर्फ Profit के केस में ही गारंटीड अमाउंट को पूरा करना है, तो लॉस के केस में भी उसके अमाउंट को पूरा करना होता है। अब सवाल ये होता है कि लॉस के केस में जो पूरा किया जाएगा तो वो पार्टनर जिसने गारंटी दी है उसके ऊपर काफ़ी बर्डन आ जाता है। एक तो पहला ये होता है कि जिस पार्टनर ने गारंटी दी है उसका खुद का लॉस होगा, जाहिर सी बात है अगर फर्म में लॉस हुआ है तो सबको लॉस होगा, तो उसके हिस्से का शेयर एक उसके ऊपर बर्डन है। दूसरा ये कि जिस पार्टनर को गारंटी दी गई है उसके हिस्से का भी एक लॉस होगा, उसके हिस्से का लॉस भी वही पार्टनर बियर करेगा जिसने गारंटी दी है। तीसरे ये कि उस पार्टनर जिसको की गारंटी दी गई थी Profit की, अब उस गारंटीड अमाउंट को पूरा करने के लिए भी उसी पार्टनर के ऊपर बर्डन आएगा जिसने गारंटी दी है। तो इस तरीके से देखा जाए कि लॉस के केस में वो पार्टनर या वो पार्टनर्स यानी एक से ज़्यादा अगर हैं तो उनके ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन आ जाता है। एक तो खुद का लॉस का बर्डन आ जाता है, दूसरे गारंटीड पार्टनर के लॉस का और गारंटीड पार्टनर्स के गारंटीड अमाउंट का, ये दोनों का बर्डन आ जाता है। तो होता क्या है इस केस में, चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, calculate the loss of the guaranteed partners as per the profit sharing ratio. तो Profit शेयरिंग रेशियो आप निकालेंगे, Profit शेयरिंग रेशियो के हिसाब से जिस पार्टनर का लॉस हुआ है, सभी पार्टनर का लॉस हुआ है, हम यहाँ पर पूरे फर्म के लॉस की बात कर रहे हैं, तो उस पार्टनर का लॉस भी निकालेंगे जिसकी गारंटी, जिसको गारंटी दी गई है। फिर हमें ये देखना होगा कि कितनी डिफिशियंसी है जिसको कि पूरा करना है। डेफिशिएंसी वो अमाउंट होगा जो कि पार्टनर को आपने गारंटी दी है और जो कि पार्टनर का लॉस है।
पार्टनर का प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में जो लॉस आया है ये पहले स्टेप वाले पार्ट में, वो और उसको दी जाने वाली गारंटीड अमाउंट, ये दोनों का जो सम होगा वही डिफिशियंसी होगी। और इसी डिफिशियंसी को जिस पार्टनर ने गारंटी दी है या जिन पार्टनर ने गारंटी दी है, एक से ज़्यादा ने दी है, तो वो सब अपने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में या कोई एग्रीड रेशियो होगा उसमें बांटेंगे। तो इस तरीके से एक जनरल एंट्री बनती है। जनरल एंट्री जो बनेगी वो ऐसी होगी कि guaranteeing partners capital account debit, guaranteeing यानी वो पार्टनर जिसने गारंटी दी है उसकी कैपिटल को डेबिट कर देंगे। किस अमाउंट से करेंगे? लॉस और गारंटीड प्रॉफिट। ये लॉस वो होगा उस पार्टनर का लॉस जो कि जिसको गारंटी दी गई थी उसका लॉस और उसका गारंटीड अमाउंट, ये दोनों के सम से हम डेबिट कर देंगे गारंटीड पार्टनर्स को, और इन्हीं दोनों के सम से अमाउंट को हम उस गारंटीड पार्टनर को क्रेडिट करेंगे। तो इसका सीधा सीधा मतलब इस जनरल एंट्री का ये हुआ कि गारंटीइंग पार्टनर यानी जो उसने गारंटी दी है उसका अमाउंट निकल करके या उसकी कैपिटल को हम डेबिट करके घटा देंगे और उस पार्टनर की कैपिटल को बढ़ा देंगे जिसको गारंटी दी गई थी। तो गारंटीड पार्टनर यहाँ पर अपने लॉस से निकल करके प्रॉफिट वाली सिचुएशन में चला जाएगा, क्योंकि उसका लॉस भी दूसरे पार्टनर बियर कर रहे हैं और उसको दिया जाने वाला प्रॉफिट भी दूसरे पार्टनर दे रहे हैं। इसको एक सवाल से समझते हैं। देखिए, मोहन, भानु और कुमार तीन पार्टनर हमने लिया है। Are partner sharing profits in the ratio of five is to three is to two. पाँच तीन और दो के रेशियो में ये लोग तीनों अपने प्रॉफिट या लॉस को बांटते हैं। Kumar is guaranteed a minimum profit of rupees forty thousand. Kumar जो कि तीसरा पार्टनर है, आप देख रहे होंगे, उसको चालीस हजार रुपए के Minimum Profit की बात कही गई है, यानी उसको गारंटी दिया है बाकी के पार्टनर्स ने, मोहन ने और भानु ने। चालीस हजार रुपए कम से कम उसका प्रॉफिट होना चाहिए। फर्म में लॉस हो गया, देखिए लिखा है firm incurred a loss of four lakh. Firm को प्रॉफिट नहीं बल्कि लॉस हो गया है, चार लाख रुपए का लॉस हो गया है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, pass the necessary journal entries recording deficiency borne by Mohan and Bhanu. आपको जर्नल एंट्री पास करनी है कि जो डेफिशिएंसी होगी उस डेफिशिएंसी को मोहन और भानु कितने कितने अमाउंट से बियर करेंगे, इसके लिए एक जनरल एंट्री पास करनी है। तो सबसे पहले हमें ये देखना होगा कि आखिर लॉस कितने का हुआ उस पार्टनर का जिसको की गारंटी दी गई थी। तो देखिए लॉस फर्म का चार लाख रुपए है, अगर चार लाख रुपए फर्म का लॉस है, ठीक, तो उस पार्टनर का लॉस कितना है जिसको की गारंटी दी गई थी, कुमार। कुमार का जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वो है टू बाई टेन, तो कुमार का जो लॉस हो जाएगा वो टू बाई टेन करेंगे चार लाख से तो नहीं अस्सी हज़ार रुपये आ गया, ये कुमार का लॉस है। अब दूसरी बात हमें ये देखना है कि कुमार का गारंटीड प्रॉफिट कितना है। क्वेश्चन में दिया है कुमार को गारंटीड प्रॉफिट चालीस हज़ार, ये चालीस हज़ार जो कि क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो टोटल डेफिशिएंसी जो हो जाएगी वो हो जाएगी चालीस हज़ार जो कि उसको गारंटीड अमाउंट है वो, और अस्सी हज़ार जो कि उसका लॉस है, यानी एक लाख बीस हज़ार रुपये टोटल डेफिशिएंसी हो जाएगी। अब इसी एक लाख बीस हज़ार को ही मोहन और भानु ये दोनों बियर करेंगे, जो उनका रेशियो होगा उस रेशियो में, उनका रेशियो है फाइव इस टू थ्री, यहाँ इसके अलावा कोई और रेशियो नहीं दिया है तो हम इसी रेशियो को ले लेंगे।
एक लाख बीस हज़ार को मोहन और भानु को फाइव इस टू थ्री के रेशियो में यहाँ पे बांट लिया जाएगा। अब जब इसको हम बांटेंगे तो ये आ जाएगा मोहन कितना बियर करेगा, one lakh twenty into five by eight, ये पचहत्तर हज़ार मोहन का आ गया जिसको बियर करना पड़ेगा, और भानु का आ गया पैंतालीस हज़ार, फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो पचहत्तर हज़ार और पैंतालीस हज़ार ये दोनों बियर करेंगे अलग अलग, और ये दोनों टोटल अमाउंट मिल करके एक लाख बीस हज़ार हो जाएगा, जो कि चला जाएगा किसके पास, कुमार के पास, जिसको कि गारंटी दी गई थी। इस तरीके से कुमार का जो लॉस था अस्सी हज़ार रुपये का वो भी पूरा हो जाएगा और उसको चालीस हज़ार रुपये गारंटी के तौर पे जो कहा गया था वो भी मिल जाएगा। अब एंट्री पास करेंगे, जैसा कि मैंने आपको एंट्री बताया है, उस पार्टनर को डेबिट करेंगे जिसने गारंटी दी है, तो मोहन की गारंटी है यहाँ पर, मोहन पचहत्तर हज़ार से डेबिट हो गए। भानु ने गारंटी दी है तो भानु पैंतालीस हज़ार से डेबिट हो गए, जो अभी पिछले वाले स्लाइड में मैंने कैलकुलेट किया है। और इन दोनों की गारंटी का अमाउंट जो कि एक लाख बीस हज़ार हो रहा है वो कुमार के पास चला जाएगा, तो कुमार की कैपिटल को क्रेडिट कर देंगे। इस तरीके से हमने डेफिशिएंसी की जनरल एंट्री पास कर दी। ये उस केस में हुआ है जबकि लॉस हुआ हो। तो अब यहाँ पर मोहन की कैपिटल डेबिट हो गई, भानु की कैपिटल डेबिट हो गई। मोहन को और भानु को तो एक्चुअल में लॉस पहले ही हुआ था, क्योंकि जो फर्म को लॉस हुआ है तो उनको लॉस ऑब्वियसली हुआ होगा। अब इस लॉस, अपने लॉस के साथ साथ इन्होंने जब कुमार का भी लॉस बियर किया तो उनकी कैपिटल और ज़्यादा कम हो जाएगी। तो इस केस में मतलब कि बहुत ज़्यादा बर्डन आ गया होगा मोहन के ऊपर और भानु के ऊपर। अपने लॉस के साथ साथ उन्हें कुमार के लॉस को भी पूरा करना था और कुमार के प्रॉफिट को भी अपने पास से ही देना था, तो ये एक ज़्यादा बर्डन वाली बात हो जाती है। उम्मीद करते हैं आपको इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगी होगी। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दें, और अगर आप इसको फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को लाइक कर दें। अगर आपको इसका नोट चाहिए तो मुझे कमेंट में लिख करके बताएं, मैं इसका नोट आपको शेयर कर दूंगा पीडीएफ में। Thank you so much. आप अपना बहुत ख्याल रखिए, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।